Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. देखिए हम लोग Linear Algebra के चौथे चैप्टर पे आ गए हैं और चौथा चैप्टर कोई बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है। I think this will be completed in this same video. और आपको आपकी जानकारी के लिए और बता दूं कि अभी जस्ट MCQ कोर्स के का मैंने लास्ट नाइट एक वीडियो अपलोड किया है, ठीक है, जो कि Linear Algebra के chapter number one vector spaces पे बेस्ड है, which was a demo video. एक डेमो है वो आपके लिए, आप देख लीजिए कि किस तरीके से आपको वो कोर्स समझ में आ रहा है या नहीं। मेरी बातें बताई हुई, मेरे शॉर्टकट्स जो वहाँ उसमें उतने ज़्यादा भी तो नहीं आए हैं, आगे और भी आएंगे, तो वो आपको कितने समझ में आ रहे हैं, मेरी बातें कितनी समझ में आ रही है। If you like it, if you liked it, then you can simply contact me on Telegram privately and I will tell you how to purchase that course. And I, uh, I must say that the cost is very cheap, which is 200 rupees for full semester MCQ. एक पूरे सेमेस्टर का जितना MCQ है, चाहे जितनी बुक्स हैं, सब मिला करके मैं बता रहा हूँ 200। ऐसा नहीं कि पर बुक के हिसाब से, ऐसा कुछ नहीं है, टोटल फुल MCQ मिलेंगे आपको, full MCQ of the same semester, ठीक है। तो अगर आपको परचेज़ करना है then you can simply message me on Telegram privately. Okay, चलिए हम लोग जिस चैप्टर पे जो हमारा थ्योरेटिकल पार्ट चल रहा है, which is जो थ्योरी पार्ट चल रहा है वो प्योर, पूरी तरीके से प्योरली फ्री है, ठीक है। यूट्यूब पे आप उसे कभी भी एक्सेस कर सकते हैं, सारी की सारी इंडिविजुअल प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसे आप आराम से एक्सेस कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, फ्रीली अवेलेबल है, आराम से देखिए, कॉन्सेप्ट बिल्ड कीजिए, उसके बाद आपको MCQ कोर्स लीजिए। अगर आपका नहीं मन है तो आप नहीं लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, उससे भी पूरा हो ही जाएगा, क्योंकि उसमें मैं कोई पॉइंट छोड़ता नहीं हूँ, ठीक है। ऑलमोस्ट सारे पॉइंट हो जाते हैं, 95% से ऊपर तो करा ही देते हैं, एक आध गलती से कहीं रह जाते हैं बाई चांस किसी तरह के फेल्योर से, तो वो कहीं ना कहीं से आपको मिल ही जाते हैं हमारे चैनल पे, ठीक है। तो <clears throat> कुछ कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं जो हम लोग जिस वीडियो को पढ़ रहे हैं वो पढ़ते हैं, chapter number four linear algebra का, यूनिट नंबर सेवन पे आ गए हम लोग। देखिए कुछ नोटेशंस हैं, कुछ नोशंस हैं, जिन्हें नोशन बोलना ज़्यादा सही रहेगा। वो क्या हैं, उनको मतलब कैसे यूज़ करना है, क्या मतलब होता है, नोशन बोलते हैं। क्या नोशन है देखिए, अगर मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए U and V are two vector spaces, are two vector spaces, ठीक है, दो वेक्टर स्पेस हैं ये, ओके। देन देन जो यू क्रॉस वी अगर आपको लिखने को बोला जाए तो उसके जो एलिमेंट्स होंगे वो कैसे होंगे, यू कॉमा वी टाइप होंगे, या आप एक्स कॉमा वाई ज़्यादा फेमस एक्स कॉमा वाई लिख लीजिए, वो तो मैं यू इसलिए लिख लिया क्योंकि कैपिटल यू था। एक्स कॉमा वाई टाइप होंगे इसके एलिमेंट्स सच दैट जिसमें एक्स जो होगा वो कहाँ से उठाएंगे, एक्स उठाएंगे यू में से एंड वाई उठाएंगे वी में से। मतलब ये सारे के सारे ऑर्डर्ड पेयर्स का एक सेट है जो जो एलिमेंट्स इसके यू और कैपिटल वी दोनों दोनों के वेक्टर स्पेस हैं उनमें बिलोंग करता है, ठीक है। इसके साथ ये कंडीशन मिलती है दो, क्या, अगर मान लीजिए यू क्रॉस वी के दो एलिमेंट उठाया जाए like x one comma y one और x two comma y two का एडिशन किया जाए, ठीक है, अगर इसको हम ऐड करें तो क्या मिलेगा, ये आप पहले से ही जानते हैं, इसको कंपोनेंट वाइज एडिशन बोलते हैं। एक्स वन के साथ एक्स टू ऐड हो जाएगा कंपोनेंट, और वाई वन के सामने वाई टू है तो वो भी कंपोनेंट वाइज ऐड हो जाएगा। एक पॉइंट और मिलता है, अगर कोई स्केलर आपने उठा लिया लाइक के उठा लिया और आपने मल्टीप्लाई किया किसी भी एक वेक्टर के एलिमेंट में यू क्रॉस वी के, तो के क्या होगा, दोनों में कंपोनेंट, दोनों कंपोनेंट में मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, for all k belongs to F field में हमने उठा के लिख लिया, ठीक है। आई बात समझ में, स्केलर मल्टीप्लिकेशन और वेक्टर एडिशन एक तरीके से हो गया ये दोनों। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, ये जो हम लोगों ने किया है, अब अगर इससे हम डब्लू के मान लो ये डब्लू के बराबर चल रहा था, तो डब्लू का एक नाम दे दिया जाता है, क्या नाम दिया जाता है, here W is called the external external direct product, direct product, ठीक है, external direct product of U and V. और कैसे लिखते हैं, या आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो कि W is equal to U direct product के लिए ऐसे बनाते हैं लोग। अब ये वो डायरेक्ट सम नहीं है, डायरेक्ट प्रोडक्ट है एक तरीके से यहाँ पे, ठीक है, एक्सटर्नल डायरेक्ट प्रोडक्ट, क्योंकि वहाँ पे भाई सब स्पेसेस लेने होते थे, यहाँ पे सब स्पेसेस नहीं है, यहाँ पे वेक्टर स्पेसेस हैं यू और वी दोनों अलग अलग। आ रही बात समझ में? देखिए अगली हेडिंग जो चैप्टर का ही नाम है Bilinear forms, वो क्या होता है, ठीक है। तो देखिए अगर एक फंक्शन हम ले लें, ठीक, अगर मान लेते हैं if we have V over F, मतलब एक वेक्टर स्पेस है जो एफ फील्ड पर है, इज़ अ वेक्टर स्पेस, अगर ये वेक्टर स्पेस है देन अगर एक मैपिंग बनाई जाए कैसी, देन एफ फ्रॉम, अगर यू और वी अलग अलग लेते थे ना, वी और वी सेम ले लें दोनों, और दोनों ले जा कर के हम एफ पे मैच कर दें, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ भी मैपिंग हम बना पाए तो इस मैपिंग को क्या बोलेंगे, Bilinear forms, ठीक है, इज कॉल्ड Bilinear forms, ठीक है भाई। अच्छा बाई लीनियर क्यों? बाई मतलब यहाँ पे एक एक जैसी चीज़ें दो में आ गई और जा करके वो एक में मिल जा रहा है, मतलब इधर टू डिग्री है, इधर सिंगल में जाके मिल जा रही है, तो बाई से लीनियर में चली जा रही है, आप ऐसे याद रखिए, ठीक है भाई। अच्छा अब ये कैसे डिफाइन होगा? ये डिफाइन होता है कुछ इस तरीके से, इसमें दो कंडीशंस होती हैं बच्चों, ठीक है। कंडीशन कैसे देखो, पहली कंडीशन क्या है, पहली कंडीशन है अगर मान लेते हैं फंक्शन के अंदर दो एलिमेंट हमने, इसके ऑर्डर पेयर कैसे होंगे, X one X two, Y one Y two type होंगे ना। तो हमने अगर कह दिया थोड़ी देर के लिए एक्स वन में ए का मल्टीप्लाई करके और एक्स टू में बी का मल्टीप्लाई करके और उसका ऑर्डर पेयर ले लिया वाई के साथ, मतलब आप समझ पा रहे हैं कि वी से एक्स वन एक्स टू उठाया और दूसरे वाले वी से वाई उठाया, इसके एक एलिमेंट, दो एलिमेंट का लीनियर कॉम्बिनेशन यहाँ लिखा और दूसरा वाला ऐसे कैसे लिख दिया। बात समझ में आई क्या करना है? ठीक है, ये क्या करेगा, इतना करने के बाद, इतना करने के बाद ये किसके इक्वल आएगा, बस आप समझ जाओ, बड़ी सिंपल सी बात है कि एक्स वन के साथ वाई का ऑर्डर पेयर तो बन ही जाएगा फंक्शन के साथ, तो ए कहाँ जाएगा, ए आ जाएगा बाहर। ऐसे ही एक्स टू के साथ, एक्स टू के साथ भी वाई का फंक्शन बन जाएगा, लेकिन बी कहाँ जाएगा, बाहर आ जाएगा। तो ऐसी ये पहली इसकी कंडीशन हो गई। दूसरी कंडीशन देखिए, तो दूसरी कंडीशन क्या है, बस उसी का थोड़ा सा अपोजिट है। मतलब क्या, अगर अब की हमने क्या किया, लेफ्ट वाले वी का एक ही एलिमेंट लिया, लेकिन राइट वाले वी का दो एलिमेंट का लीनियर कॉम्बिनेशन यानी वाई वन वाई टू का लीनियर कॉम्बिनेशन ले लिया। तो बिल्कुल पिछले वाले पॉइंट की तरह ये भी हेल्प करेगा कि वाई वन के साथ X one, sorry Y one के साथ एक्स लिखा, ये कॉमा लगाया, तो उसका ए बाहर आ जाएगा, function of X comma Y one बन जाएगा, और ऐसे ही बी को बाहर आ जाएगा और function of X comma Y two ये बन जाएगा। आ रही बात समझ में?
ठीक है ना। चलिए इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है F from V cross V to F be a linear functional. हाँ लीनियर ही फंक्शनल है ना, जब ऑर्डर्ड पेयर या आ, कोई भी वेक्टर स्पेस अपने ही फील्ड में जा कर के जुड़ जाता है तो उसे लीनियर फंक्शनल ही बोलते हैं। ये तो पहली बार पिछले चैप्टर में सीखा हम लोगों ने। अब कह रहे हैं कि ये डिफाइंड बाय जो, तो कह रहे हैं कि इसे हमें बाइलिनियर प्रूव करना है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि फंक्शन अगर इसके ऑर्डर पेयर में अप्लाई हो रहा है तो उधर जा कर के एफ वन एक्स और एफ टू एक्स में मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट हो जा रहा है। तो कह रहा है कि क्या ये बाइलिनियर होगा, तो चेक कर लेते हैं बाइलिनियर है कि नहीं। तो लेट कर लेते हैं, कर लीजिए लेट। मान लिया हमने एक्स कॉमा वाई जो है वो वी में बिलोंग कर रहा है, एक्स वन एक्स टू भी मान लेते हैं जो भी है, ठीक है ना। एक्स का x one x two automatic हो जाएगा, ठीक। और एंड जो एफ वन है एफ टू है वो बिलोंग कर रहा है हमारे स्केलर फील्ड में, ठीक। तो चलिए करते हैं पहला point, f of a x one plus b x two comma y is equal to निकालते हैं। अगर हम ये करें तो ये फंक्शन कहता है अगर कुछ ऐसे दो एलिमेंट हैं तो उनको एफ वन एक्स और एफ टू एक्स में, सॉरी एफ टू वाई होगा, यहाँ पे एक्स नहीं है बच्चों, एक सेकंड सही कर देता हूँ, यहाँ पे वाई है, ठीक है, एक सेकेंड वाई, जी हाँ। तो ये क्या करता है एक्स और वाई में अलग अलग कर देता है, मतलब इस वाले पार्ट को फंक्शन है। तो यहाँ पे भी कर देते हैं एफ वन के साथ a x one plus b x two into f two के साथ सिंपल वाई। अब आपको पता है लीनियर फंक्शनल है तो अलग अलग हो सकता है, है ना। चलिए करते हैं। तो इसको हम क्या लिखेंगे, इसको हम ब्रैकेट के ही अंदर लिखेंगे, ए बाहर f one of x plus f one of x one plus b बाहर F one of x two और एफ टू ऑफ वाई बाहर है। ज़रा मल्टीप्लाई करिए इधर से cross D P D P लगाइए, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। तो आपने जैसे कि ए के साथ एफ वन एक्स वन और into f two y plus b के साथ एफ वन एक्स टू और एफ टू के साथ वाई। आई बात समझ में? अब ज़रा इनको मिला दीजिए, कुछ जाना पहचाना नहीं लग रहा है ये? बिल्कुल लग रहा है। इसी को तो हम लोग f of x one comma y लिख सकते हैं, and this is this can be written as f of x two comma y. तो देखिए बड़ा सिंपल सा है, क्या लेके चले थे और क्या हो गया, क्या से क्या हो गया, है ना। गाना सुना है कि नहीं आप लोगों ने, क्या से क्या हो गया, पुराना गाना है।
तो वो क्या है, f of a x one plus b x two comma y, मैं यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। तो देख सकते हैं आप, ए बाहर आया ना यहाँ पे, और एक्स वन के साथ वाई आ गया यहाँ पे, ऐसे बी बाहर आया यहाँ पे, फिर एक्स टू के साथ वाई आया बाहर, ठीक है। क्लियर है बात? थोड़ा साफ कर देता हूँ मैं इसको, ठीक, क्लियर है भाई। अब दूसरा वाला पॉइंट आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, ये तो फर्स्ट पॉइंट था, दूसरा वाला पॉइंट आपको क्या करना है, you know very well that कि एफ ऑफ फिर एक्स सिंपल रह जाएगा और ए के साथ वाई वन और वाई टू के मटेरियल आ जाएंगे, बी वाई टू। आप लोग बहुत होशियार हैं, this, this must be done by you, do it yourself. जब आई, जब मैं लिखता हूँ D I Y, that means you have to send that solution on Telegram if you want to. Okay, next देखते हैं। देखिए ऐस-, ऐसे क्वेश्चन क्या कहते हैं MCQ में भी आते हैं कि बाइलिनी-, Bilinear form होगा कि नहीं होगा, है ना। तो चलिए एक नहीं होगा वाला एक क्वेश्चन कर लेते हैं जो नहीं होगा। देखिए <clears throat> कह रहा है कि चेक वेदर, अ, ये जो फंक्शन है बाइलिनियर है कि नहीं। बाकी सारी चीज़ें अंडरस्टूड है कि भाई हमारा जो एलिमेंट होगा वो कैसा कैसा होगा, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली जो x हुआ करता था, जिसे मैंने यहाँ पे भी नहीं लिखा पिछले वाले क्वेश्चन में, वो x का मतलब क्या होता था, x एक वेक्टर है v cross v का, y एक वेक्टर है v cross v का, ठीक है। तो इसीलिए y1 y2 अपने आप ऑटोमेटिक आ जाते थे। If you want to write here you can write here. ये जो x है हमारा, x is what, is a vector of v cross v, okay, sorry x1 x2 और y, अ, तो क्लियर है ना बात, यहाँ लिख नहीं रहा हूँ, ठीक ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चेक करना है कि whether these are, uh, these forms bilinear form और नॉट, bilinear है कि नहीं। सिंपल चेक करना है वही कि भाई दोनों में से, अ, दोनों सेटिस्फाई होना चाहिए। वैसे तो कोई एक सेटिस्फाई होगा तो ज़रूरी नहीं है सही हो, है ना। तो आइए, तो ये समझाना क्या चाहता है कि अगर x और y function ले लिए तो x वाले का पहला वाला और y का पहले वाले का डिफरेंस का स्क्वायर और फिर दोनों का मल्टीप्लिकेशन को सब्ट्रैक्ट कर देना चाहिए, ठीक है। ये फंक्शन ये बोलता है, ठीक है, अच्छी बात है। तो अब हम क्या करते हैं, दो अलग-अलग तरीके के चीज़ें ले लेते हैं। जैसे x अगर x1 x2 है, y y1 y2 है, तो एक और अगर हम ले लें, अ, तीसरा भी, क्योंकि हमें तीन की ज़रूरत पड़ती है Bilinear form बनाने के लिए भाई। देखिए y1 y2 और दो हो गए और x तीसरा हो गया, तो यहाँ पे तो कुछ अलग ही तरीके से है। तो चलिए चलिए एक और लिख ही लेते हैं, z मान लेते हैं तीसरा।
Z is equal to Z one comma Z two. क्योंकि देखिए थोड़ा सा रिलेशन अजीब टाइप का इसमें बनाया इन्होंने कि यहाँ तो दो ठो तो रहेंगे और दोनों में से इसका भी पहला और इसका दूसरा ही तो रहेगा ही। तो हम लोग जब बाइलिनियर का पहला प्रूव करने वाले होते हैं तो उसमें हम लोग एफ ऑफ एक्स वन ऐसे करके लिखते हैं ना, A A X one plus B X two comma Y. अगर हम ये लोग ये लिख देंगे तो इसका भाई इसका पहला वाला, इसका पहला वाला, तो इसका कोई पहला तो है नहीं, ये तो अकेला ही है। तो हमें कुछ ऐसा मानना पड़ेगा जिसका पहला दूसरा टाइप बने। तो हम क्या कर रहे हैं, दिमाग ये लगा रहे हैं कि अब हम चेक करने जा रहे हैं एफ ऑफ ए एक्स के साथ बी वाई ले ले रहे हैं, कॉमा जेड ले ले रहे हैं। तो अब देखिए इसका पहला, इसका पहला, ठीक है, ऐसे। अब तो इसका पहला क्या है, पहले थोड़ा सा साइज लिख भी लेते हैं इसको। तो ये क्या बन जाएगा बच्चों, ज़रा देखो, ए के साथ एक्स है तो ए के साथ एक्स को आप क्या, ए के साथ X one comma X two और बी के साथ Y one comma Y two लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। और जेड का, जेड का जेड वन जेड टू लिख लो। अब केवल जेड ही रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है, अब लास्ट में कर लेंगे, जेड हो गया। अब अगर आप रिलेट करें थोड़ी देर के लिए तो ए एक्स वन और बी वाई वन ये एक पेयर अंदर बन जाएगा, A X one comma B Y one के साथ जुड़ जाएगा, कॉमा लगा नहीं, ये कैसे हो गया, कॉमा तो लगेगा, साथ ही साथ एक ब्रैकेट भी लगेगा, A X two comma B Y two, ये सिर्फ इतने से बना है। और कॉमा जेड का क्या हो जाएगा, Z one comma Z two, ठीक है। अब रिलेट करिए, अब हो गया काम अपना। क्या काम हो गया भाई समझिए, देखिए ये जो पूरा है वो एक है, उसका पहला वाला ये है, दूसरा वाला ये है, और इसका पहला वाला ये, दूसरा वाला ये, तो ये अप्लाई हो जाएगा। अप्लाई करते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा थोड़ा सा लिख, इसमें ज़्यादा लिखना पड़ रहा है तो थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। तो अब जैसे आप इसे अप्लाई करेंगे तो क्या होगा भाई, पहला माइनस दूसरे का होल स्क्वायर, इसका पहला और इसका पहले का होल स्क्वायर। चलिए करिए ज़रा, तो क्या होगा, होगा ये A X one plus B Y one minus Z one का स्क्वायर प्लस, फिर सब्ट्रैक्ट करना है ना, प्लस नहीं, फिर ये माइनस साइन है ना, माइनस, दोनों का दूसरे का मल्टीप्लिकेशन, तो A X two plus B Y two का मल्टीप्लिकेशन जेड टू में। आई बात समझ में? अब इसे थोड़ा सॉल्व वॉल्व कर लेंगे बच्चों, ठीक है। सॉल्व करने के बाद क्या आएगा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, मतलब वही होल स्क्वायर ओपन कर दीजिए, मन है तो। तो A square X one square plus B square Y one square plus Z one square plus two A B plus two B C plus two C होता है ना, plus two times A B x one y one minus two times b y one z one minus two times a x one z one, और जो उधर वाला था उसका मल्टीप्लिकेशन आप करेंगे माइनस लगा करके, है ना, तो a x two z two minus b y two z two. ठीक, लेफ्ट हैंड साइड तो निकाल लिया भैया, राइट हैंड साइड भी निकाल लो क्या इक्वल आ रहा है। और राइट हैंड साइड क्या होता है, राइट हैंड साइड होता है A of F of x Z. कैसे, यहाँ से देख लीजिए ना, समझ में आ जाएगा। जब आप इसे लिखेंगे, इसे बाहर निकाल के, तो ए हटाएंगे बाहर, एक्स के साथ जेड आएगा, बी हटाएंगे बाहर, वाई के साथ जेड आ जाएगा। ये तो इसने समझाने की कोशिश की इस फंक्शन में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, plus B of f of y comma z. अब एकदम बिल्कुल वैसे अप्लाई कर देते हैं जैसा ये कह रहा है। तो फंक्शन कह रहा है कि इसका पहला वाला, इसका पहला वाला का, दोनों के पहले वाले का, सॉरी पहले वाले के सब्ट्रैक्शन का स्क्वायर, है ना, और बाहर ए है तो ए तो मल्टीप्लाई होगा ही, और दोनों के दूसरे वाले का multiplication x two z two. यही काम इसके साथ भी करना पड़ेगा, बी बाहर है ही, दोनों के पहले वाले के सब्ट्रैक्शन का स्क्वायर और दोनों के पहले वाले का, भाई यहाँ पे माइनस होगा, माइनस प्लस नहीं माइनस, दोनों के दूसरे वाले का मल्टीप्लिकेशन बी वाई टू और जेड टू। आई बात समझ में? हाँ ठीक। अब होल स्क्वायर ओपन कर लीजिए ज़रा थोड़ी देर के लिए। तो ज़रा आप होल स्क्वायर करेंगे तो मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ कि इक्वल नहीं है कैसे। यहाँ देखिए ए का स्क्वायर है बच्चों, है ना, यहाँ कहीं ए का स्क्वायर मिलेगा ही नहीं, सिंपल सी बात है, इक्वल नहीं होगा। ऐसे बहुत सारे हैं जो इक्वल नहीं हो रहे हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। सो लिख देंगे विच आर नॉट सेम, यानी f of a x plus b y comma z is not equal to a बाहर निकाल करके एक्स जेड प्लस बी बाहर निकाल के f of y z, okay, equal ही नहीं है, सो Bilinear form नहीं है। आई बात समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं जो कि हमारा है bilinear forms as vectors. Bilinear forms as vectors, फिर हम लोग इसका मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन पढ़ेंगे, ठीक है। मैट्रिक्स कैसे बनेगा एज वेक्टर्स, ओके। देखिए क्या है, तो अगर आपसे कहा जाए set of bilinear forms, मतलब एक हमने सेट बना लिया Bilinear forms का जिसमें सारे के सारे बाइलिनियर जितने भी बनते हैं वो हमने रख लिया, बी ऑफ वी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और बी ऑफ वी में होगा क्या बच्चों, बड़ी सिंपल सी बात है, फंक्शंस होंगे, क्योंकि वो फंक्शन के तो सेट था, एफ कॉमा जी मान लो बिलोंग कर रहा है Bilinear forms में, ठीक है। और हमने क्या ले लिया, एक कांस्टेंट ले लिया जो हमारे आ, इसके वो फील्ड में है। देन देन जो हमारा वेक्टर स्पेस होगा, इसका इसका जो वेक्टर स्पेस बनेगा उसमें दो कंडीशंस मिलेंगी, एक वेक्टर एडिशन और एक स्केलर मल्टीप्लिकेशन। वेक्टर यहाँ पे कौन कौन है, वही फंक्शंस हमारे will be regarded as vectors, okay. ये कैसे वर्क करेंगे, एफ ऑफ एक्स, सॉरी यहाँ पे डबल होगा ना क्योंकि Bilinear फॉर्म है, तो यहाँ पे एक्स कॉमा वाई इसमें होगा पेयर में, तो कौन किस में अप्लाई होगा, एफ भी दोनों में अप्लाई होगा और जी भी दोनों में अप्लाई होगा। इस तरीके से तो ये लोग वेक्टर एडिशन हो गया, ये क्या हो गया, ये वेक्टर एडिशन हो गया बच्चों, ठीक है। और स्केलर मल्टीप्लिकेशन अगर हमें करना है तो फंक्शन में हमने कोई के का मल्टीप्लाई कर दिया और एक्स वाई में अप्लाई कर दिया, तो के आ जाएगा बाहर और फंक्शन सिंपली जैसे अप्लाई होता था वैसे अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। आप एट लास्ट इसे कह सकते हो कि हमारा B of V is a vector space over F, F पर ये एक वेक्टर स्पेस बन जाएगा, याद रखिएगा बात। चलिए मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन पढ़ते हैं Bilinear फॉर्म का। देखिए मैट्रिक्स जो रिप्रेजेंटेशन होता है, मैट्रिक्स होता है Bilinear फॉर्म का, वो कैसे बनता है। आपको याद होगा function of x comma y हम लोग बनाते थे, ठीक है, Bilinear फॉर्म में। तो होता क्या है, अगर ये मान लेते हैं Bilinear फॉर्म में हमारा बिलोंग कर रहा है, ठीक है, और हैज़ अ बेसिस, भाई वेक्टर स्पेस है तो बेसिस होगी ना, बेसिस है इसके पास, ठीक है। बेसिस कैसी है भाई, एक्स वन एक्स टू करके ही होगी, है ना, ठीक है। केवल एक ही बेसिस नहीं होगी, एक्स के लिए x one x two, y के लिए वाई वन वाई टू मान लो, ठीक है। या आप ये कह सकते हो कि एक समय में वाई की वैल्यू भी एक्स में ही है कहीं ना कहीं, तो उसमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। तो अगर हम ये जो एक्स है हमारा, इन सभी का लीनियर कॉम्बिनेशन होता, A x one A two x two plus dot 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 A n x n, ठीक है। ऐसे वाई जो है वो b one x one b two x two, मतलब अलग अलग टाइप से ये लीनियर कॉम्बिनेशन बना ले रहा है। मैंने बोला ना वाई इन्हीं में से कहीं ना कहीं है, बी एन एक्स एन, ठीक।
तो अगर इनका हम एक तरीके से मल्टीप्लिकेशन करें तो इसमें भी n है, इसमें भी n है, तो ये जा कर के n स्क्वायर वैल्यूज़ मिलेंगी। N वैल्यूज़ को n वैल्यूज़ से मल्टीप्लाई करोगे तो n स्क्वायर ही वैल्यूज़ मिलेंगी ना, सिंपल सी बात है। तो ऐसे में जो इसका मैट्रिक्स बनेगा वो कैसे बनेगा, ध्यान से सुनिएगा। जो मैट्रिक्स बनेगा वो क्या होना चाहिए, मैट्रिक्स बड़ा ही सिंपल सी बात बनेगी। कैसे, इसको ध्यान से सुनिएगा, दिमाग में रखिएगा इसको। हमने x को पूरा फॉर्म किया बेसिस की मदद से, x ऑफ b, उसके बाद जितने भी मल्टीप्लिकेशन से हमको कोफिशिएंट मैट्रिक्स मिलेंगे, जैसे a1 का b1 में मल्टीप्लिकेशन हो गया तो वहाँ से a1 b1 coefficient मिला, फिर a1 का b2 मल्टीप्लाई हुआ तो a1 b2 एक कोफिशिएंट मिला, ऐसे करते करते ढेर सारे कोफिशिएंट यहाँ मिले, फिर ऐसे a2 से मिले, ठीक। तो ऐसे जितने भी कोफिशिएंट मिले उससे कोफिशिएंट मैट्रिक्स बन गया एन क्रॉस एन का, तो उसको हमने यहाँ पर रख दिया। और उसके बाद ये एक और जो y वाला बन रहा था उससे भी उसी बेसिस पे एक मैट्रिक्स बना लिया और बीच में कोफिशिएंट मैट्रिक्स रख दिया और इसका ट्रांसपोज कर दिया लेफ्ट वाले का, ठीक। इतना करने के बाद हमें मैट्रिक्स मिलता है। तो ये मैंने क्यों बताया, ये इसलिए बताया क्योंकि हो सकता है ये ऑप्शन में आपको मिले और आपके दिमाग में रहे, लेफ्ट वाले का ट्रांसपोज याद रखिएगा। अब इसे इतना समझने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग समझेंगे इसको दूसरे तरीके से। क्वेश्चन लेते हैं तो समझ में आ जाएगा अभी। देखिए देखिए क्वेश्चन ये आ गया आपके सामने। क्या है question? Let F be a bilinear form on V two R. V two R इसलिए ऑर्डर पेयर्स में दो एलिमेंट्स हैं और कैसे एडजस्ट हुए, एक्स वन वाई वन के साथ मल्टीप्लाई, एक्स टू वाई टू के साथ मल्टीप्लाई और उनका एडिशन हो गया। तो ये तो उनके अंदर का ऑपरेशन है, फंक्शन है, जैसे उनको देना था वो दे दिया। Find the matrix of F, इसी फंक्शन का मैट्रिक्स निकालना है इसकी हेल्प से, इस बेसिस की हेल्प से। तो चलिए देखते हैं जो पीछे हम लोगों ने उसके बारे में समझा वो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कैसे उसको समझते हैं, ठीक है। तो भाई मैट्रिक्स बना रहे हो आप, मैट्रिक्स में एलिमेंट होते हैं, रोज़ होते हैं, कॉलम होते हैं। अब कितने रो कितने कॉलम, भैया सिंपल सी बात है कि टू मैक्सिमम यहाँ पे, टू और टू यहाँ पे भी है, टू एक्स भी यहाँ पे है, तो कितना बनेगा, टू क्रॉस टू बनेगा। यहाँ से क्या समझ में आ रहा है कि टू क्रॉस टू बनेगा हमारा। आई बात समझ में? अच्छा ठीक है। तो उसमें चार एलिमेंट होंगे, A one one, A one two, मतलब पहला रो पहला column, A one one, A one two, A two one और ए टू टू, है ना। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, देखिए, ठीक है, देखिए अगर हम पहला पॉइंट ले ए वन वन निकालने के लिए, ए वन वन के लिए पहला पहला आएगा, है ना, फंक्शन ऑफ पहला वाला वेक्टर के साथ पहला वाला वेक्टर, ठीक है। थोड़ी देर के लिए अगर ये मान लो ये वाला जो वेक्टर है वो अल्फ़ा वन है और दिस इज अल्फ़ा टू, ठीक, तो हम पहला एलिमेंट निकालें तो अल्फ़ा वन के साथ अल्फ़ा वन रखेंगे। हम्म, कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे? फंक्शन रख दीजिए भाई। अल्फ़ा वन क्या है, अल्फ़ा वन है वन कॉमा माइनस वन और अल्फ़ा वन फिर से वन कॉमा माइनस वन। कैसे सॉल्व होता है? बोल रहा है कि पहले को पहले से मल्टीप्लाई कर, इसको यहाँ मल्टीप्लाई कीजिए, इसको यहाँ मल्टीप्लाई कीजिए, जोड़ दीजिए, तो minus one minus one minus two हो गया। ठीक, ऐसे और निकालते हैं। देखिए बताना मैं ये चाहता हूँ कि टू क्रॉस टू है तो ए वन वन ए वाला एलिमेंट होता है, इसको ए वन टू बोलते हैं, इसको ए टू वन और इसको ए टू टू। तो ये तो हो गया। अब इसकी बारी ये कैसे आएगा, आपको ऐसे लिखोगे कि भाई A one two is equal to F of alpha one और अल्फ़ा टू, है कि नहीं। अब अल्फ़ा वन अल्फ़ा टू क्या था, अल्फ़ा वन था भैया वो वन माइनस वन और अल्फ़ा टू था वन वन। और आपने क्या सीखा है, इसको कैसे सॉल्व करना है, पहले वाले को पहले इसी से मल्टीप्लाई कर माइनस वन आ गया, प्लस करके वन टू वन तो ये तो आ गया ज़ीरो। ऐसे ए टू वन निकाल लेंगे बच्चों। ए टू वन मतलब alpha A alpha two comma alpha one, you will definitely get a zero again. और ऐसे ही लास्ट निकाल लेंगे A two three, sorry A two three नहीं, ए टू टू, मतलब जिसमें एफ ऑफ अल्फ़ा टू और अल्फ़ा टू होगा। So after solving you will definitely get two. ठीक है, अब हमने क्या किया, हमें मैट्रिक्स बनाना था। सो ये है हमारा मैट्रिक्स जो आपके सामने लिखा हुआ है। ओके, तो जैसे रखेंगे इसमें तो मैट्रिक्स क्या बन के आ जाएगा हमारे सामने, minus two zero zero two. So this is our answer. Okay, ऐसे बनाते हैं। देखिए जब इक्वेशन इस टाइप से दिया हो, मतलब फंक्शन देखिए कितना बड़ा सा दे रखा है, है ना, तो मैट्रिक्स कैसे बनता है, है ना। जो यहाँ पे आपको तीन पार्ट में मैट्रिसेस दिए हुए थे, जो पॉइंट समझाया था, है ना, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, ये जो लिखा हुआ था तीन पार्ट में ब्रेक किया था, तो, तो देखिए ये कैसे होता है एग्जाम्पल में, अभी आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। ठीक है, देखिए कैसे होता है, क्वेश्चन आपके सामने है। ठीक है, तो इसमें जितने भी x कॉमन वाले हैं, एक्स वन वाले, जितने भी कॉमन है एक्स टू वाले, जितने भी कॉमन है एक्स थ्री वाले, सबको हम कॉमन ले रहे हैं। ठीक है, एक्स कॉमा वाई, देखिए एक्स वन वाले किसमें किसमें है, इसमें है एक्स वन वाला, इसमें है और किसमें है एक्स वन वाले, ये लाइन से ही दिए हुए हैं, है ना। चलिए ले लिए तीनों में से X one common, X one common जैसे लिए तो वाई वन मिला, प्लस टू वाई टू मिला, प्लस फाइव वाई थ्री मिला। अब एक्स टू वाले, एक्स टू वाला ये है, ये है, और कहाँ गया एक्स टू वाले दो ही हैं, चलो ठीक है, एक्स टू ले ले रहे हैं। और एक्स टू के साथ क्या क्या लिखना है, एक्स टू के साथ वाई वन वाला कोई है, हाँ, एक्स टू के साथ टू वाई वन हो गया, ठीक है, और एक्स टू के साथ वाई टू वाला कोई है? नहीं, नहीं है, तो उसे हम जीरो वाई टू कर देंगे, प्लस जीरो वाई टू, एक थोड़ा और इधर से लिख लेते हैं, प्लस जीरो वाई टू, ठीक, और प्लस वाई थ्री है क्या? हाँ वाई थ्री, ये देखो है ना, इसमें तो प्लस वाई थ्री हो गया। अब एक एक्स थ्री की बात कर लेते हैं, एक्स थ्री वाले के साथ क्या वाई वन वाला है? एक्स थ्री के साथ वाई टू है, वाई थ्री है, लेकिन वाई वन नहीं है, तो वाई वन को ज़ीरो के साथ लिख लो। आ रही बात समझ में? तो ज़ीरो वाई वन कर लो, और वाई टू है, हाँ माइनस सिक्स वाई टू कर लो, और वाई थ्री भी है तो सिक्स वाई थ्री हो गया, प्लस सिक्स वाई थ्री। ये बात समझ में आ गई? आ गई ना? अब बड़ी ध्यान से सुनना, जो पहला हमारा मैट्रिक्स बनता है, पहला मैट्रिक्स जो बनेगा, यहीं से समझ लेते हैं, थोड़ा सा आपको दिखाते हैं। तो इसका जो मैट्रिक्स बनेगा, चलिए देखते हैं, यही बता देते हैं कैसे बनेगा, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। हमने क्या किया, इस तरीके से x one x two x three लिख लिया, मतलब पहला एक रो है तीन कॉलम है, ठीक है, रो एक है लेकिन कॉलम तीन है, ठीक है, ऐसे आपने लिख लिया, अच्छी बात है। अब इसके बाद मिडिल में हम लोगों ने क्या लिखा था, एक कोफिशिएंट मैट्रिक्स लिखा था, है ना। कोफिशिएंट मैट्रिक्स कैसे लिखा था, ध्यान से देखना। देखिए कोफिशिएंट मैट्रिक्स में जो y के कोफिशिएंट है वन टू और फाइव, ऐसे लिख दीजिए वन टू और फाइव, ठीक है। और उसके बाद दूसरे ब्रैकेट के जो कोफिशिएंट है माइनस टू ज़ीरो और वन, माइनस टू ज़ीरो और वन। तीसरे में तीसरे कोफिशिएंट जीरो माइनस सिक्स और सिक्स, ज़ीरो माइनस सिक्स और सिक्स। अच्छा अभी राइट में एक और मैट्रिक्स था वाई वाला, तो वाई वाला ऐसे बनेगा वाई वन वाई टू और वाई थ्री, ठीक है भाई, वाई थ्री, ठीक है, ठीक है भाई। तो ये था मैट्रिक्स डिटरमाइन कैसे करते हैं जब इस तरीके की इक्वेशन दी हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए रैंक कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जो हमारा मैट्रिक्स निकलेगा, मैट्रिक्स निकलेगा ना, बाइलिनियर मैट्रिक्स जो निकलेगा वो उसमें क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्मेशन लगाएंगे एलिमेंट्री, ठीक है, सिंपली एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन लगाएंगे।
और जीरो वीरो बना लेंगे। अगर आपने पुराने जो जिस सेमेस्टर में मैट्रिक्स था तो मैंने उसमें पढ़ाया हुआ है, आप उसमें देख सकते हैं कि हम लोग एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन और एलिमेंट्री कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन कैसे लगाते हैं and how we will get the rank of a matrix. तो जितने भी नॉन ज़ीरो रोज़ बचती हैं, नॉन ज़ीरो रोज़ बचती हैं, वही हमारी क्या हो जाती है, नंबर रैंक हो जाती है। तो वही चीज़ है, मैट्रिक्स मैट्रिक्स निकालेंगे और मैट्रिक्स को हम एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे, नॉन जीरो रोज़ मिलेंगे, उसे काउंट कर लेंगे, आंसर हमारा आ जाएगा। ठीक है, अब आते हैं सिमेट्रिक Bilinear forms क्या होती हैं। सिमेट्रिक सिमेट्रिक होगी, स्क्यू सिमेट्रिक होगी, वही सब होगी और क्या, क्योंकि मैट्रिक्स जहाँ बन गया तो मैट्रिक्स के सारे गुण, सारे प्रगुण लग जाएंगे उसमें। ठीक है, सिमेट्रिक Bilinear forms क्या होती है, देखिए अगर मान लीजिए फंक्शन ही था हमारा bilinear form f x y, अगर उसकी प्लेस चेंज कर दी जाए, ठीक है, प्लेस चेंज कर दी जाए और कोई फ़र्क ना पड़े, दोनों बराबर आ जाए, तो ऐसे Bilinear फॉर्म को क्या कहते हैं, सिमेट्रिक Bilinear forms बोलते हैं। ठीक है, अच्छा भाई, तो भाई देखिए ये तो ठीक है। अब इसी में अगर हमें इसको एक और तरीके से लिखना होता तो जो हमारा मैट्रिक्स बनता था ना बीच में कोफिशिएंट मैट्रिक्स, उसका अगर हम ट्रांसपोज निकालते और वो वापस से ए के बराबर, चाहे ऐसे कर लें चाहे ऐसे कर लें, तो भी हमारा Bilinear ट्रांसफॉर्मेशन कैसा होगा, एक सिमेट्रिक ट्रांसफॉर्मेशन होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, जैसे सिमेट्रिक का केस था वैसे इसको सिमेट्रिक का भी। अगर मान लीजिए हमने एफ एक्स को उसका प्लेस चेंज किया और माइनस बाहर आ जाए तो ये क्या हो जाएगा, स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा। इसको आप एक तरीके से और लिख सकते हैं, कैसे, अगर वही जो मैट्रिक्स बना लिया, अगर आपने बाई चांस मान लीजिए एक मैट्रिक्स बन गया और आपने ए की जगह ए डैश किया, तुरंत ही ए माइनस कॉमन आ गया, तो क्या हो जाएगा, स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा। अब इसके बाद एक छोटा सा पॉइंट निकल के आता है, दिमाग में रखना है उसे, क्या है, नोट है बहुत छोटा सा, कि कोई भी जो Bilinear फॉर्म है वो सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक फॉर्म के सम के बराबर लिखा जा सकता है। ठीक है, जैसे वो था ना, each and every matrix can be written in the form of a symmetric and skew symmetric matrix होता था ना, तो वही चीज़ यहाँ पे वो कैसे लिखा जाता था, अगर हम कहें ए, तो ए इज इक्वल टू कैसे लिखा जाएगा, ध्यान से सुनिएगा, हाफ और ए प्लस ए डैश आपको याद आ रहा होगा, plus half of A minus A dash. तो इसमें जो प्लस वाला पार्ट होता था, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट क्या होता था, सिमेट्रिक होता था, है, और ये क्या होता था, स्क्यू सिमेट्रिक होता था। तो यही जब हम लोग फंक्शन के केस में लिखेंगे बच्चों, तो फंक्शन के केस में बस सेम वही सेम कॉपी कर दीजिए, f x y is equal to, है ना, f x y is equal to half of Half of F x y plus F y x, ठीक है, और plus half of F x y minus F y x. तो यही क्या हो गया, याद रखिएगा, चाहे ऐसे लिखना हो चाहे ऐसे लिखना हो, ठीक है। Sum of symmetric and skew symmetric bilinear forms. आई बात समझ में, समझ गया हो गया आप, ठीक है। तो चलिए अब इस चैप्टर का एकदम लास्ट पॉइंट पढ़ते हैं, which is our quadratic form. एकदम लास्ट पॉइंट है, छोटा सा पॉइंट है, समझ लेते हैं उसको क्या है। देखिए अगर एक मैपिंग मैपिंग की जाए, एक मैपिंग है Q, Q for quadratic, vector space से उसके फील्ड में, और ये ऐसी एक मैपिंग है, ये एक ऐसी Quadratic form है, इसको हम ऐसे मैप करेंगे कि इससे बनने वाला जो फंक्शन है क्यू ऑफ एक्स वो उसी Quadratic form में दोनों सेम एलिमेंट लेने पे बन जाए, है ना, फॉर सम कुछ सिमेट्रिक मैट्रिक्स के लिए, सिमेट्रिक मैट्रिक्स या सिमेट्रिक Bilinear forms के लिए कुछ, ठीक है, सबके लिए नहीं, कुछ के लिए, ठीक है, कुछ के लिए। अब ये कैसे बनेगा, अब एक इसमें बड़ी ही अच्छी बात सुनते हैं कि अगर ये जो हमारा q ऑफ x लिखा ना, x को हम ढेर सारे भाई x तो एक वेक्टर है ना, तो उसमें कई सारे ऑर्डर पेयर हो सकते हैं, मान लो x n तक है, ठीक है। तो ऐसा करने के बाद जितने भी पावर टू वाले, पावर टू वाले तो बहुत सारे आएंगे, तो हम उनको एक्स आई कर ले रहे हैं, एक्स वन का स्क्वायर, एक्स टू का स्क्वायर, सारे के सारे इसी में आ जाएंगे। आई बराबर वन से कहाँ तक आएंगे, एन तक आएंगे, और सब में कोई ना कोई कोई ना कोई कॉन्स्टेंट्स भी होंगे। तो चलिए हम कर देते हैं, थोड़ी देर के लिए कांस्टेंट मान लेते हैं, सी आई कर देते हैं, ठीक है। जैसे जैसे ये बढ़ेगा वैसे वैसे बढ़ेगा। और देखिए सेल्फ स्क्वायर वाले तो मिलेंगे, साथ ही साथ एक का दूसरे मल्टीप्लिकेशन वाले भी मिलेंगे, क्योंकि होल स्क्वायर है ना, Quadratic form है, पावर टू वाला है, फिर एक्स टू एक्स थ्री मिलेगा, एक्स वन एक्स थ्री मिलेगा, तो ऐसे ढेर सारे मतलब अल, फेर बदल करके भी मिलेंगे एक्स, तो दोनों का अलग अलग नाम रख दिया आई और जे, और उसके साथ जो कॉन्स्टेंट कांस्टेंट है उसे डी आई जे कर दिया, ठीक है। यहाँ पे भी सिग्मा लगाना ही पड़ेगा, है ना। सिग्मा कौन सा, आई और जे की वैल्यू वही है वन से लेके एन तक, लेकिन आई की वैल्यू जे से कम वाली, ठीक है। अब समझते हैं इससे हम मैट्रिक्स कैसे बनाएंगे, ठीक है, आइए देखते हैं। तो यहीं पे समझ लेते हैं कि कैसे बनाएंगे, बड़े ध्यान से देखिएगा, बहुत ज़्यादा ध्यान से। इससे अगर हम मैट्रिक्स बनाना है बच्चों तो बहुत ध्यान से देखिए। तो मैट्रिक्स चाहे एन क्रॉस एन हो, चाहे कोई भी, मतलब स्क्वायर मैट्रिक्स ही होगा ना, तो उसका जो डायगोनल एलिमेंट होगा जो सिर्फ ए आई आई टाइप होगा, मतलब जिसमें दोनों same one one, A one one, A two two, A three three, तो ये जो होगा वो सी आई जो यहाँ पे लिखा होगा ना बच्चों एक्स स्क्वायर के साथ, वही लिख दिया जाएगा लाइन से। वन वन होगा तो सी वन हो जाएगा, टू टू होगा तो सी टू हो जाएगा, सी थ्री थ्री होगा तो सी थ्री हो जाएगा। अभी अभी क्वेश्चन बताएंगे तो एकदम क्लियर हो जाएगा आपको, ठीक है। तो देखिए ये तो ठीक है। और जो आप डायगोनल के अलावा जो एलिमेंट लोगे लाइक जिसमें आई और जे अलग अलग हो, आई जे हो या जे आई हो, तो वो वाले जो एलिमेंट बनेंगे वो डी का हाफ करके बनेंगे, ठीक है, डी का हाफ करके बनेंगे। आई बात समझ में? क्योंकि ये वाला जब होल स्क्वायर का तो टू करके बनता है ना, तो वो टू कहाँ गया, वो टू डिवाइड में चला गया, ठीक। अब चलिए क्वेश्चन देखते हैं और समझते हैं कि ये कैसे बन रहा है। चलिए देखिए क्वेश्चन आ गया कुछ वैसा। देखिए जितने स्क्वायर वाले हैं उनको एक साथ लिख लीजिए पहले तो। अब इसको मैं लिख ले रहा हूँ एक साथ, देखिए, लेकिन लाइन से लिखना है, पहला वाला, फिर वन वाई स्क्वायर, एकदम लाइन से, फिर वन जेड स्क्वायर, वन लगा दिया मैंने कोफिशिएंट क्योंकि था नहीं। अब इसके बाद, इसके बाद क्या होगा बच्चों, देखिए इसके बाद सिंपल सी बात है कि हमने लिखा भाई एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स, लाइन से लिखना पड़ेगा ना, है ना। तो एक्स वाई देखिए ऐसा होगा ना, एक्स वन एक्स टू होगा, फिर एक्स वन के साथ एक्स थ्री होगा। तो अब देखिए क्या है, एक्स वन यानी एक्स, यहाँ पे एक्स है ना, एक्स के साथ जेड हो गया, फिर अब वाई की बारी आएगी, माइनस सिक्स वाई जेड होगा। आ रही बात समझ में? हाँ ठीक। अब समझते हैं ये कैसे करना है। इसको मैं इरेज कर देता हूँ, दिमाग में रखिएगा उसको। तो अब मैट्रिक्स कैसे बनेगा, और ये आपको पता है Quadratic forms जो होता है वो सिमेट्रिक मैट्रिक्स ही बनाता है, इसके अलावा कुछ नहीं बनाता। तो इससे MCQ भी बन सकता है, दिमाग में रख लीजिएगा इस बात को बहुत ध्यान से। तो मैट्रिक्स क्या बना, ठीक है, <clears throat> ध्यान से सुनिए भाई। पहले डायगोनल बना लीजिए, थ्री क्रॉस थ्री है भाई, देख लीजिए ना, है ना। तो डायगोनल क्या है, डायगोनल है थ्री, यहाँ है माइनस वन, अरे ये है भाई थ्री माइनस वन और वन वन, ठीक है। इसके अलावा जो बच रही जगह उनका भी काम कर लेते हैं, उनका काम कर लेते हैं। फिर आते हैं एक्स वाई के साथ है टू, भाई डी वाला एलिमेंट है ये, तो आधा करना पड़ेगा, आधा करना पड़ेगा तो आधा डी फोर का टू हो गया, टू यहाँ पे भी और टू यहाँ पे भी, क्योंकि सिमेट्रिक मैट्रिक्स यहाँ यहाँ के वैल्यू सेम होती हैं, डायगोनल के लेफ्ट राइट में सेम होनी चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद आती है एट एक्स के एक्स वन के साथ एक्स थ्री, है ना, तो डी ए फोर एट का आधा फोर हो गया, फोर यहाँ पे भी और एग्जैक्टली इसके सामने यहाँ भी। अब आया माइनस थ्री का, माइनस थ्री का आधा, sorry minus six, minus six का आधा थ्री, माइनस थ्री और minus three. So this is our matrix representation.
Respective to the quadratic form. आई बात समझ में? क्लियर है एकदम अच्छे से? इसका उल्टा सोचना होता बच्चों तो भी आप सोच लेते कि नहीं इससे ये बनाना होता, क्योंकि MCQ में आता है। ठीक है, इन तीनों को लगा देते हैं एक्स वाई और जेड के साथ, और फिर ये वाला x one x x one x two के साथ, ये वाला एक्स वन एक्स थ्री के साथ, और ये वाला x two x x three के साथ। अगर x one x two x three ना होकर के एक्स वाई जेड है तो रिस्पेक्टिव वैसे ही हो जाएगा जैसे अभी जस्ट मैंने समझाया। आई बात समझ में? तो वो MCQ बन सकता है, बनेगा तो वो हम लोग MCQ कोर्स में कर लेंगे। ठीक है, देखिए ये चैप्टर भी फिनिश हो गया। अब हम लोग चैप्टर नंबर फाइव पढ़ेंगे Linear Algebra का। मैंने बोला था जब मैं पढ़ाना शुरू करूँगा तो स्पीड बहुत ज़्यादा होगी और चीज़ें आराम से होती चली जाएंगी। ठीक है, तो मे बी दो से तीन, बहुत ज़्यादा दो दिन या तीन दिन लगेंगे, चैप्टर ख़त्म हो जाएंगे। मैंने कहा था दस दिन में ख़त्म हो जाएंगे, ऑलमोस्ट आई थिंक दस दिन में ख़त्म भी हो जाएगी पूरी। इसके बाद हम लोग शुरू करेंगे अपनी डिफरेंशियल ज्योमेट्री। ठीक है, चौथा चैप्टर ख़त्म, पाँच और छः ख़त्म। तो you don't worry about that, chapter ख़त्म तो हो जाएंगे सारे के सारे। आप MCQ पे ध्यान दीजिए, आप इसे कॉन्सेप्ट पे ध्यान दीजिए। मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप एक बारी कम से कम वीडियो तो ज़रूर पढ़ें जो आपको कॉन्सेप्ट पूरे पूरे समझाती है। उसके बाद आप MCQ कोर्स ले लें, मन हो आपका तो, और उसे भी पढ़ें, so that you can achieve more than good marks in your examination. अगर आप अच्छे से दो तीन बार रिवाइज कर लेते हैं concept plus MCQ, then you will definitely get at least I think overall जो हंड्रेड परसेंट का MCQ होता है उसमें नाइन्टी क्रॉस कर जाएंगे बहुत प्यार से। ठीक है, बाकी MCQ कोर्स लेना होगा तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक होता है, you can simply you know message there. और अगर आप वहाँ पे नहीं कर पाते तो जस्ट कमेंट कीजिए कि सर मुझे कोर्स चाहिए, कहीं पे भी कर दीजिए। So I will definitely get in touch with you. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके अपने प्यारे से चैनल MathVath पर। धन्यवाद।